नमस्कार दोस्तों आपका एक वर्फिर से स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपने साइज को कम कर सकते हैं बीना उसके क्वालिटी को कम किये तो दोस्तों हमारे सब बने रहें और इस वीडियो को फूरा देखें तो दोस्तों उसके लिए हमें एक सौफ्टर की जोरुप पड़ेगी तो चलते हैं अपने प्रॉस्टर पर और सच करते हैं हैं हैंडब्रेक तो दोस्तो मैं इसे ओपेंड कर देता हूँ तो दोस्तों हमारे ये वेबस्ट हखोशें खुल चुक committed हैं download handbrake पर click करके तो दोस्तों मैंने इसे पहले से download कर रखा है इसलिए मैं इसे pause कर देता हूं तो चलिए अब हम इसे open कर लेते हैं तो हमारा यह handbrake का software open हो चुका है दोस्तों आप source पे जाकर यहां पर आप कोई भी folder को add कर सकते हैं या फिर आप कोई single video को भी यहां अगर add करना चाहें तो add कर सकते हैं तो मैं यहां से एक video को select कर लेता हूं दोस्तों यह song की जो size है आप देख सकते हैं यहां पर एक सुद्धा से भी किये तो चलिए मैं इसे select कर लेता हूं इसके बाद दोस्तों हमें यह file को कहा save करना है उसको select कर लेते हैं तो चलिए मैं से select कर लेता हूं इसे desktop पे मैं इसके को दे देता हूं सब्सक्राइब और फिर save कर देता हूं तो हमारा जो भी video convert होगा वो desktop के ऊपर में save हो दे तो दोस्तों आप चाहें तो यहां से अपनी video को resize कर सकते हैं तो दोस्तों आप यहां से इसकी size को कम कर सकते हैं जितना भी चाहें अपनी video को size को कम करना तो मैं इसे 26 कर देता हूं यहां से आप अपने audio के bitrate को set कर सकते हैं मैं इसे 128 के bitrate कर देता हूं दोस्तों यहां पर काफे सारे preset की होगे हैं आप चाहें तो इसे use कर सकते हैं तो चलिए मैं start पे click करता हूं और यह हमारा video convert होना start हो चुका है तो दोस्तों हमारा जो video था वह convert हो चुका है तो चलिए इसके size को और इसके video quality को check कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर update पारे इसकी size थी वह 26.7 MB की होची जो 110 MB की थी दोस्तों आप इसके picture quality को भी देफेक्टे हैं कि 26 MB HD sound की picture quality काफी अच्छी है तो दोस्तों आप मैं आपको दूसरी video को research करके दिखाता हूं तो दोस्तों मैं फिर से यहां से एक video को select कर लेता हूं और इसके audio quality को 128 kbps कर देते हैं और video quality 26 ठीक है तो चलिए अब इससे start करते हैं और हमारा यह video resize होना start हो चुका है थोड़ा wait कर लेते हैं दोस्तों video की जो constant quality है उसको आप जितना कम करेंगे video की size उतनी कम हो जाएगी लेकिन आप उसे ज्यादा कम करेंगे तो फिर video की picture quality खराब होनी शुरू हो जाएगी इसलिए उसे अपने हिसाब से ही कम करें तो दोस्तों हमारे यह video resize हो चुका है तो चलिए इसके size को चेक कर लेते हैं और आप देख पार हैं यहां पर इसकी जो size है वह 14 MB की हो गई है और इसकी जो original size थी वह 103 MB की है तो दोस्तों यहां पर 90 MB करीब करीब इसके कम हो चुके हैं तो मैं इसे play करके देखता हूं तो दोस्तों आप यहां पर देख पार है इसकी जो picture quality है वह अभी भी सही है तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like और share करना ना भूलें अगर आपने अभी तेख हमारे YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीची दियो इस subscribe बटन पर क्लिक करके आप हमारे नए वीडियो की अपडेट्स पास सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye दोस्तों thanks for watching